हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, हमने लास्ट क्लास में थर्टीन चैप्टर के फॉर्मूले पढ़े थे और आज हमें थर्टीन चैप्टर शुरू करना है, जिसमें थर्टीन पॉइंट वन शुरू कराने जा रहा हूं मैं, ठीक है। और वन एक पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन करा दे रहा हूं। पहला क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। मैं ये उम्मीद करके चलता हूं कि फॉर्मूले आप लोगों ने रिवाइज कर लिए होंगे और पढ़, पढ़ लिए होंगे अच्छे से। चलिए, कह रहा पहला क्वेश्चन कह रहा है कि two cubes each of the volume 64 centimetre cube are joined end to end, find the surface area of the resulting cuboid. देखिए, ये एक आपको क्यूब दे रखा है, ये आपको एक क्या दे रखा है, क्यूब, ये क्यूब दे रखा है, और एक क्यूब ये दे रखा है, ये एक क्यूब दे रखा है। और आपको पता ही है क्यूब में सबकी हाइट, लेंथ, ब्रेथ सब सेम होती है। अब क्या हुआ, इनको एंड को इसको इस वाले पार्ट से जोड़ दिया, और जोड़ने के बाद ये कैसा हो जाएगा, ये ऐसा हो जाएगा, ठीक है। ये ऐसे हमने इसको जोड़ दिया, ये हमने इसको ऐसे जोड़ दिया भाई, अब ये ऐसा हो गया, ठीक है। इन दोनों को जोड़ा और ये ऐसा हो गया, ठीक है भाई। अब देखो क्या बोला इसने, क्या बोला उसने, volume, each of the cube volume is 64 centimetre cube. प्रत्येक घन का आयतन, प्रत्येक घन का आयतन इतना दिया हुआ है। और आपको पता है ये ए का क्यूब होता है 64, ए क्यूब 64 4 का क्यूब है। जब पावर सेम तो बेस भी सेम, तो इसका मतलब साइड कितनी होगी 4, यानी सबकी लेंथ, ब्रेथ और हाइट क्या आएगी भाई 4 4। इसका भी ऐसे ही लेंथ 4, ब्रेथ 4, हाइट 4, ठीक है। लेकिन अब जब क्या होगा भाई, लेंथ ये 4, ये भी 4, तो टोटल तो 8 बन जाएगा ना। ब्रेथ तो अभी भी उतना ही है 4, हाइट अभी भी उतनी ही है 4, मैंने क्या बताया था। और क्यूबॉइड में कोई एक भी अलग हो या दोनों या तीनों अलग हो तो क्यूबॉइड रहता है। तो लो भाई, now now after joining joining the cubes, after joining the cubes it becomes cuboid. ठीक है, घन जोड़ने के बाद वह घनाभ बनते हैं, घनाभ बनता है। ठीक है, नाउ ठीक है, तो length of cuboid, length of cuboid, ठीक है, लेंथ ऑफ क्यूबॉइड क्या होगा? Length of cuboid, length of cuboid क्या हो गया? एल, सॉरी लेंथ कितनी है भाई? एट सेंटीमीटर, यानी घनाभ का आयतन, ओ, लंबाई, घनाभ की लंबाई। ठीक है, उसके बाद breadth and height of cuboid, ठीक है, घनाभ, घनाभ की ऊंचाई और चौड़ाई, ऊंचाई और चौड़ाई, तो कितना भाई? चार सेंटीमीटर, है ना। क्या पूछा अब आपसे? Surface area of cuboid, surface area of cuboid, घनाभ का पृष्ठ क्षेत्रफल, तो क्या होता है भाई? टू इंटू में L B plus B H plus H L, तो बस टू इंटू में एल बी आठ गुने में चार प्लस चार गुने में चार प्लस चार गुने में आठ, बत्तीस सोलह बत्तीस, तो बत्तीस और बत्तीस चौंसठ और, अ, सोलह अस्सी, तो कितना आ गया? वन सिक्सटी सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आंसर है। करो, नोट करो बच्चों इसको।
चलिए। आज भी सेम प्रॉब्लम। एक मिनट बच्चों होल्ड कीजिएगा।
बस बच्चों एक मिनट दीजिएगा, थोड़ा ये इंक की प्रॉब्लम है, ये इंक गलत आ गई है। चलिए बच्चों अब देखते हैं, जब धीरे धीरे ये मिट ही जाएगा, है ना।
चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है भाई a vessel in a form of hollow hemisphere mounted by a hollow cylinder, the diameter of hemisphere is 14 centimeter and height of vessel is 13 centimeter. Find the inner surface area of the vessel. देखो भाई, भाई ऐसा है कुछ, एक सिलेंडर है, ठीक है, और उस पे एक हेमिस्फेयर, हेमिस्फेयर पे ये सरमाउंटेड है, ठीक है। अब कह रहा है कि जो हेमिस्फीयर का डायामीटर है ना वो 14 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है भाई इसका रेडियस 7 सेंटीमीटर होगा और जो इसका रेडियस होगा वही इसका रेडियस, वो इसकी हाइट होएगी। अब कह रहा है कि टोटल हाइट जो है वो 13 सेंटीमीटर है, तो भाई जब इसकी ही हाइट 7 सेंटीमीटर हो गई तो सिलेंडर की हाइट कितनी बची, 6 सेंटीमीटर। सिलेंडर की हाइट कितनी बची, 6 सेंटीमीटर। तो कह रहा भाई इनके इनर Surface Area बताओ, इनर Surface Area बताओ, ठीक है। चलो भाई देखो जरा, तो क्या है, सबसे पहले diameter of hemisphere and cylinder, तो कितना बच्चों 14 सेंटीमीटर, दोनों के लिए सेम है, ठीक है। बेलन और अर्धगोले का व्यास 14 centimetre. Now radius, radius of both कितना हो जाएगा, 7 सेंटीमीटर, ठीक है, यानी कि त्रिज्या लिख लोगे ना, ठीक है। अब निकालेंगे inner surface area, inner surface area, तो इनर Surface Area कितना है भाई, देखो अंत अंत पृष्ठ क्षेत्रफल, तो क्या होगा, एक तो भाई बेलन का 2 पाई आर एच प्लस फिर इसका अंदर का, तो कितना हो जाएगा, आ, कितना हो जाएगा 2 पाई आर स्क्वायर, ठीक है। एक मिनट बच्चों, जी बच्चों देखेंगे तो इसमें से 2 पाई आर कॉमन आ गया, एच प्लस आर, पाई बाईस बटा सात, आर सात, एच कितना है, एच, ये एच है इसकी हाइट, तो 6, आर कितना है, आर है 7, ठीक है, तो 7 से 7 कट गया, 44 इंटू में 13, तो 13 चौके बावन का 2 रह गया 5, 13 चौके बावन और 5 सत्तावन, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर करो, इसको नोट करो।
चलो भाई ठीक है जी, चलिए। अब है अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है a toy is the form of cone of radius 3.5 centimetre mounted on a hemisphere. लो भाई, एक हेमिस्फीयर है और इसके ऊपर एक कोन है, ठीक है जी। अब कह रहा है जिसकी रेडियस 3.5 सेंटीमीटर है, 3.5 सेंटीमीटर है। अब कह रहा है हेमिस्फीयर की रेडियस सेम है, तो इसका मतलब हाइट भी सेम होगी।
फिर कह रहा है कि भाई पूरे की हाइट, टोटल हाइट 15.5 सेंटीमीटर है, तो भाई जब इसकी 3.5 सेंटीमीटर है तो बाकी की हाइट कितनी बची बताओ? बाकी की हाइट भाई 0.5 और 3 तो 12 सेंटीमीटर बची, यानी ये हाइट हो गई 12। ठीक है, अब क्या कह रहा है, find the total surface area of toy. बस खत्म कहानी। हाँ जी, ये देखो भाई, सबसे पहले radius of hemisphere and cone कितना है भाई, 3.5 सेंटीमीटर। ठीक है, शंकु और अर्धगोले की त्रिज्या तो कितनी है, 3.5। नाउ अब क्या है भाई, height of cone, sorry height of hemisphere 3.5 centimetre. ठीक है, अर्धगोले, अर्धगोले की ऊंचाई 3.5 सेंटीमीटर। ठीक है, अब इसके बाद क्या है, हाँ जी, इसके बाद क्या है, ये कर लिया। हाँ जी, height of, height of cone, शंकु की ऊंचाई, शंकु की ऊंचाई, तो टोटल में से इसके माइनस कर देंगे तो 12 सेंटीमीटर। ठीक है, नाउ हाँ भाई, अब टोटल surface Area का आपको पता ही है, आर ये 12, एल चाहिए होता है हमें, क्या चाहिए होता है, L. Now slant height, slant height is equal to L, तिर्यक ऊंचाई, और एल किसके बराबर होता है, under root H square plus R square के। एच कितना है, 12 का स्क्वायर, आर कितना है, 3.5 का स्क्वायर, 12 का 144, 35 का पचम पच्चीस, तीन चौके बारह। ठीक है, तो एल बराबर आ गया 144 और 12, एक सौ छप्पन बटा पच्चीस। ठीक है, अब 156.25 ये किसका स्क्वायर रूट होता है, ये शायद जहां तक मुझे पता है, ठीक है, ये किसका होता है, करके देखना पड़ेगा। 156.25, 5 से करो 3 1 0, नहीं नहीं 3 1 2 5, फिर 5 से करो 6 2 5, फिर 5 से करो 1 2 5, फिर 5 से करो 2 5, फिर 5 से करो 5, फिर 5 से करो 1 1 2 3, तो इसका मतलब, अ, पाँच, एक सौ पच्चीस का होता है। तो किसका होता है, 125 का, और 2 के बाद पॉइंट है तो यानी 1 के बाद लगेगा, तो यानी 12.5 centimetre. Now surface, total surface area, total surface area of toy खिलौने, खिलौने का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल तो कितना भाई, curved surface area of cone plus curved surface area of hemisphere. Hindi वाले क्या लिखेंगे, हिंदी वाले क्या लिखेंगे, हिंदी वाले लिखेंगे शंकु का, शंकु का, अ, शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल प्लस, यानी शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल प्लस अर्धगोले का, अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल। ठीक है, तो हो जाएगा पाई आर एल प्लस में क्या है भाई, टू पाई आर स्क्वायर। तो पाई आर कॉमन ले लो, एल प्लस में टू आर बचेगा, पाई आर कॉमन ले लो, एल प्लस में टू आर, तो बाईस बटा सात, आर की वैल्यू थ्री पॉइंट फाइव, एल की वैल्यू बारह पॉइंट पाँच और ये थ्री पॉइंट फाइव, इससे कटेगा जीरो पॉइंट फाइव, जीरो पॉइंट फाइव का मतलब होता है एक बटा दो, बारह पॉइंट पाँच पैंतीस, हाँ भाई साढ़े तीन दूनी सात, कट गया ग्यारह, बारह रे उन्नीस पॉइंट पाँच, मल्टीप्लाई करो, ग्यारह पंजे पचपन पाँच, ग्यारह निन्यानवे और पाँच एक सौ चार, रह गया दस, ग्यारह कम ग्यारह और दस इक्कीस, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर आ गया। करो करो बच्चों। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार। अब देखो ये नया मार्कर आ गया बच्चों, ठीक है, अब फटाफट हो रहा है। सॉरी आपको इतनी परेशानी हुई, क्या करें, मैं भी परेशान हो गया था, मिटा मिटा के हाथों में दर्द हो गया यार, खतरनाक सा था ये काफी, लेकिन धीरे धीरे हो ही जाएगा, खत्म हो जाएगा, ये मिट जाएगा सारा। हम्म क्वेश्चन नंबर चार क्या लिखा, a cubical block of side seven centimetre is surmounted by hemisphere. लो भाई एक क्यूब है, एक क्यूब है, ठीक है, ये एक क्यूब है, क्यूब है तो इसका मतलब हाइट लेंथ ब्रेथ सब सेम होगी। अब कह रहा है सात सेंटीमीटर, भाई सेवन सेंटीमीटर का, तो ये भी सात, ये भी सात, ये भी सात, यानी ब्रेथ भी सात, हाइट भी सात, सारा सात। अब कह रहा है इसके ऊपर एक हेमिस्फीयर है जिसका डायमीटर इक्वल टू क्या है, इट्स एज, ऐसे बना हुआ है भाई, ऐसे ऐसे इसके ऊपर हेमिस्फीयर रखा हुआ है। तो कह रहा है, तो कह रहा है find the total surface area of solid. तो कैसे निकालोगे? अरे भाई एक बात बताओ भाई, Surface Area का मतलब क्या होता है, जहां जहां आप टच कर सकते हो। तो इसको देख के बताओ कहां कहां टच कर सकते हो। भाई मैं मान लो आपके घर के ऊपर की छत पे एक बड़ा सा हेमिस्फीयर रखा हुआ है, तो किस किस को टच कर सकते हो? एक, दो, तीन, चार और नीचे पांच। लेकिन ऊपर वाले में क्या टच कर सकते हो? सिर्फ ऊपर का सर्कल। लेकिन साथ ही साथ और क्या कर सकते हो भाई? देखो ना, ये एरिया, ये एरिया, ये एरिया, ये एरिया, ये भी तो टच कर सकते हो। तो कैसे करेंगे? पहले तो निकालो कंप्लीट क्यूब का Surface Area, फिर हेमिस्फीयर का, उसमें से माइनस कर दो ये जितना सर्कल इसने कवर किया है ये माइनस कर दो। समझ में आई बात? ये सर्कल वाला एरिया क्या कर दो, माइनस, तो अपने आप ये, ये, ये और ये एरिया बचेगा, ठीक है। तो लो जी, हाँ जी, तो मैं लिखूंगा डायामीटर, डायामीटर ऑफ हेमिस्फीयर, तो सात सेंटीमीटर ही होगा, ठीक है। अर्धगोले का व्यास, अर्धगोले का व्यास, ठीक है, सात सेंटीमीटर। फिर रेडियस, रेडियस ऑफ हेमिस्फीयर, तो वो हो जाएगा सात बटा दो सेंटीमीटर, अर्धगोले की त्रिज्या, ठीक है। अगला edge of, edge of cube, तो कितना भाई, सेवन सेंटीमीटर, घन का किनारा, घन का किनारा, ठीक है। नाउ Total surface area of block, area of block, ठीक है, ब्लॉक आधा आएगा ना, ब्लॉक का, ब्लॉक का क्या भाई surface Area, ब्लॉक का पृष्ठीय कुल पृष्ठ, ब्लॉक का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो कैसे होगा भाई, कैसे होगा? टोटल Surface Area of क्या भाई, total surface area of cube plus curve surface area of hemisphere minus area of circle, area of circle of hemisphere. ठीक है, हिंदी वाले, घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस अर्धगोले का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल माइनस, हाँ भाई, अर्धगोले के वृत्त का क्षेत्रफल, इस तरीके से। ठीक है, तो करो भाई, इसका होगा सिक्स ए स्क्वायर, इसका होगा टू पाई आर स्क्वायर और इसका होगा पाई आर स्क्वायर, है ना भाई। तो six A square, two pi R square में पाई आर स्क्वायर गया तो कितना बचेगा, पाई आर स्क्वायर. तो सिक्स ए स्क्वायर मतलब सेवन का स्क्वायर, पाई बाईस बटा सात, R seven by two, seven by two, seven से सेवन कटा, टू से कट गया ग्यारह, छह गुने में सात का उनचास प्लस ग्यारह सत्तर सतहत्तर बटा दो। हाँ भाई, नौ छह चौवन का चार रह गया पांच, और नौ छह चौबीस और पांच उनतीस प्लस सतहत्तर बटा दो, तो दो सौ चौरानवे प्लस काटो इसको तीन आठ पॉइंट पाँच, तो ऐड करो पॉइंट फाइव, आठ चार बारह, नौ तीन बारह और एक तेरह और एक तीन, तो इतने सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर करो। ठीक है, चलिए अब आपको घर से, घर से क्वेश्चन नंबर फाइव, सिक्स, एट और नाइन, सेवन छोड़ के सारे करने हैं। ठीक है, सेवन छोड़ के सारे करने हैं, नेक्स्ट क्लास में ये खत्म करा दिया जाएगा आपका चैप्टर। ठीक है भाई, चलो तो आज की सभा यहीं समाप्त करते हैं। सॉरी आज आपको मैंने बहुत तकलीफ दी कि ये मार्कर की वजह से, लेकिन नेक्स्ट टाइम से ऐसा कुछ भी नहीं होगा, सॉरी।